नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज मेरे पास है डेल इंस्पिरॉन फिफ्टीन थ्री थाउजेंड सीरीज का लैपटॉप, जिसमें दोस्तों लैपटॉप जो है ऑन नहीं हो रहा है, पूरी तरीके से डेड हो चुका है। तो हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, इसको ट्रबल शूट करेंगे और एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है पहले पकड़ेंगे, उसके बाद सॉल्यूशन का पार्ट आएगा। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करेंगे आज, फटाफट शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक ही निवेदन है, आप अगर चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन देखिए लैपटॉप जो है ऑन नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पे एडाप्टर लगा हुआ है और एडाप्टर का लाइट भी यहाँ पे जल रहा है। देखिए एडाप्टर का लाइट भी जल रहा है और एडाप्टर यहाँ पे लैपटॉप में लगा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है। यही वाला प्रॉब्लम है। और कस्टमर का कहना था कि इसका जो बायोस बैटरी है शायद ख़राब हो चुका है, इसलिए डेट एंड टाइम गलत दिखा रहा था। तो उसके बाद मतलब लैपटॉप जो है पूरी तरीके से डेड हो चुका है। तो पहले हम लोगों को चेक करना पड़ेगा कि एडाप्टर में वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। तो वोल्टेज कैसे पता चलेगा कितना वोल्टेज आना चाहिए? तो देखिए इसके पीछे आपको यहाँ पे देखिए 19.5 वोल्ट डीसी यहाँ पे आना चाहिए दोस्तों, तभी जाके लैपटॉप जो है ऑन होगा। और एम्पेयर भी है यहाँ पे 2.31 एम्पेयर। तो पहले हम लोगों को चेक करना पड़ेगा कि इसमें वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। लेकिन यहाँ पे देखिए लाइट तो जल रहा है, तो वोल्टेज तो आना चाहिए। तो मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज जो है 9.60 मतलब 9.5, 19.5 यहाँ पे आ रहा है, शो कर रहा है। देखिए इसका मतलब दोस्तों यही है कि एडाप्टर जो है, एडाप्टर एकदम ठीक ठाक है, एडाप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे लाइट भी जल रहा है और यहाँ पे वोल्टेज भी आ रहा है, तो प्रॉब्लम हो सकता है इस लैपटॉप में। तो इसको पहले खोलना पड़ेगा। तो चलिए फटाफट खोल लेते हैं।
तो दोस्तों मैंने इससे पहले बहुत सारा वीडियो मैंने बनाया है लैपटॉप डिसअसेंबल के ऊपर, आप देख लीजिएगा। तो इसका भी देख लीजिए, यहाँ पे देखिए जितना सारा स्क्रू है आप खोल लीजिएगा तो आराम से आपका पीछे का जो बैक कवर है वो आपके हाथ में आ जाएगा। ये जो तीनों स्क्रू है इसको आपको लूज करना है और यहाँ पे जितना सारा स्क्रू है आपको निकाल लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप हम आपको ट्रबल शूट करना सिखाएंगे कि कैसे आपको ट्रबल शूट करना है। आपको लग सकता है कि मदरबोर्ड में शायद प्रॉब्लम है, मदरबोर्ड ख़राब हो चुका है, ऐसा ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हर केस में ऐसा होता नहीं है। तो हम लोगों को टेस्ट करना पड़ेगा, step by step trouble shoot करना पड़ेगा, उसके बाद ही जाके हम लोगों को पता चलेगा कि एक्चुअली प्रॉब्लम कहाँ पर है। देखिए मैंने जितना सारा स्क्रू था यहाँ पे निकाल दिया है और ये तीन तीन स्क्रू जो है यहाँ पे लगा होता है तो खुलेगा नहीं। तो अभी आप लोगों को क्या करना है, यहाँ से इसको पुल करना है और यहाँ से थोड़ा सा अच्छा होगा कि आप लैपटॉप टूल्स यूज़ कीजिए, उससे आपका जो लैपटॉप है वो सही सलामत रहेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे लैपटॉप टूल्स आप लोगों को मिल जाएगा मार्केट में। देखिए मैंने खोल दिया है। अभी देखिए पूरा मेरे हाथ में आ चुका है, तो इसको साइड में रख देंगे। अभी दोस्तों एट फर्स्ट आपको क्या करना है, एट फर्स्ट आपको इसका जो बैटरी है इस बैटरी को डिस्कनेक्ट करके आपको एक बार चला के देखना है। मतलब मेन प्रॉब्लम हो सकता है कि बैटरी में प्रॉब्लम हो सकता है, इसके वजह से लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है। तो आपको पहले तो बैटरी को खोल देना है।
तो देखिए मैंने यहाँ से बैटरी का जो कनेक्शन था मैंने रिमूव कर दिया है। अभी दोस्तों हम इसको एक बार ऑन करके देखेंगे। तो धीरे से करना होगा दोस्तों, क्योंकि आपने बैक कवर खोल दिया है तो हो सकता है कि आपका हिंज टूट सकता है। तो धीरे धीरे करके इसको ओपन कीजिएगा, नहीं तो आपका हिंज जो है वो टूट सकता है। तो देखिए इतना ही काफ़ी है देखने के लिए। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी डायरेक्ट एडेप्टर से इसको ऑन करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए जब बैटरी लगा हुआ था तो यहाँ पे लाइट भी नहीं आ रहा था। देखिए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे अभी लाइट जल रहा है, तब लाइट भी नहीं जल रहा था। तो अभी चलिए इसको ऑन करके देखते हैं एक बार। ऑन तो हुआ नहीं, फिर से एक बार कोशिश करते हैं। देखिए चालू हो चुका है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अभी भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो एक बार फिर ट्राई करेंगे। देखिए लाइट यहाँ पे जल रहा है। तो देखिए अभी भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए रैम लूज हो जाने से प्रॉब्लम आता है दोस्तों। तो हम एक रैम को लगाएंगे यहाँ पे पहले, उसके बाद एक बार चेक करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिस्प्ले आ चुका है और यहाँ पे जो बोल रहा है कि time of date not set, please run setup program, invalid configuration information, please run setup program, तो अलर्ट भी दे रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है, लैपटॉप के मामले में आपका अगर बैटरी मतलब सीमोस बैटरी अगर ख़राब होगा तो आपका डिस्प्ले भी आउट हो सकता है। तो आपको ध्यान में रखना है, मे बी इसका जो बैटरी है इसके वजह से नहीं हो रहा है, तो इसे सीमोस बैटरी है, सीमोस बैटरी के वजह से हो सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका जो सीमोस बैटरी होगा सीमोस बैटरी को चेंज करेंगे, चेंज करके इसको चलाएंगे। तो चलाने से आपका काम जो है बन जाएगा। देखिए यहाँ पे जो है रैम के वजह से मुझे तो लगता नहीं है कि रैम के वजह से हो रहा है, तो मुझे लगता है कि सीमोस बैटरी के वजह से हो सकता है। तो सीमोस बैटरी आप चे-, चेक करके चेंज करके देखिएगा, उसके बाद जाके अगर आपका लैपटॉप सही हो चुका है तो आप इसका बैटरी जो है बैटरी आप चेक करके लगा के चेक कर सकते हो। तो आप ऐसे ही कीजिएगा। देखिए थोड़ा सा काम करने से ही लैपटॉप जो है ऑन हो चुका है। अभी इसको कंटिन्यू करेंगे। मतलब आप अगर कोई भी हार्डवेयर चेंजेस करते हो लैपटॉप में तो ये वाला डिस्प्ले आपको करेगा, ये वाला मैसेज डिस्प्ले आपको शो करेगा कोई भी हार्डवेयर चेंजेस करने से। जैसे कि देखिए अभी एक रैम लगा हुआ है और दूसरा रैम भी लगाना बाकी है, तो दूसरा रैम हम जब लगाएंगे यहाँ पे सेम जो मैसेज यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है वही वाला मैसेज शो करेगा। हार्डवेयर चेंजेस करने से मैसेज शो करता है, लेकिन जो ऑन नहीं हो रहा है इसका वजह बड़ा बैटरी जो बैकअप बैटरी ये वाला हो सकता है चांसेस, और दूसरा जो है सीमोस बैटरी। क्योंकि दोस्तों सीमोस बैटरी के वजह से हो सकता है, क्यों हो सकता है, क्योंकि सीमोस के वजह से बायोस रन होता है। तो बायोस अगर ठीक ठाक से रन नहीं होगा तो आपका डिस्प्ले वगैरह मतलब आपका लैपटॉप जो है ऑन नहीं होगा, वही मतलब मुझे लग रहा है। तो सीमोस बैटरी अभी तो फ़िलहाल मेरे पास नहीं है पॉइंट वाला, मतलब नॉर्मल सा होता तो अभी लगा देते, मेरे पास ड्यूरासेल का सीमोस बैटरी था, लेकिन यहाँ पे जो है दूसरा लैपटॉप का जो बैटरी है पॉइंट वाला वही वाला लाना पड़ेगा, और नहीं होगा तो इसको ताता के मदद से इस पॉइंट को यहाँ पे लगाना पड़ेगा, तो बाद में देख लेंगे। तो अभी फ़िलहाल देखिए लैपटॉप ऑन हो चुका है।
इसका जो दोस्तों कीबोर्ड का कनेक्शन है पहले ही खोल के रखा हुआ था, मतलब पहले जब इस लैपटॉप आया था कीबोर्ड के प्रॉब्लम की वजह से तो मैंने खोल दिया था। अभी जो है एक्सटर्नल कीबोर्ड हम यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे तो ज़रूरी नहीं है कि लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है, पूरा डेड हो चुका है, इसका वजह मदरबोर्ड हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। मदरबोर्ड लास्ट में आप देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपको छोटा छोटा जो मैंने आप लोगों को दिखाया स्टेप, उसको आपको फॉलो करना है। तो उसके बाद ही जाके आपको पता चलेगा। आप अगर लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है, मदरबोर्ड के ऊपर काम करना शुरू कर दोगे तो मदरबोर्ड आपका सही था, ख़राब हो सकता है। तो देखिए अभी ऑन हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आप लोगों को फिर से एक टिप्स दे देता हूँ। पहले आप लोगों को एडाप्टर चेक कर लेना है कि एडाप्टर में वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं। उसके बाद आपका जो हार्डवेयर लगा हुआ है एक्स्ट्रा, आपका हार्ड ड्राइव हो सकता है, हार्ड ड्राइव आपका शॉर्ट हो सकता है, इसके वजह से ऑन नहीं होगा। आपका रैम हो सकता है, रैम को भी आपको खोल के एक एक करके चेक करना है। अगर दो रैम लगा हुआ है तो एक रैम शॉर्ट हो सकता है। आपका जो वाईफाई कार्ड लगा हुआ है वो भी शॉर्ट होने से लैपटॉप ऑन होता नहीं है। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आप जाके देख लीजिएगा, मेरा हार्डवेयर नेटवर्किंग का जो PLAYLIST है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो जितना सारा आपका एक्सटर्नल लगा हुआ है बोर्ड के साथ, सबको एक बार आपको चेक करके रिमूव करके एक बार चेक करना है, क्योंकि हार्डवेयर की वजह से शॉर्ट होने से आपका लैपटॉप जो है ऑन नहीं होता है। तो ये वाला चेक करने के बाद एक एक करके चेक कर लीजिएगा। तो पहले तो बैटरी चेक कीजिएगा, उसके बाद रैम चेक कीजिएगा, उसके बाद आपका जो वाईफाई कार्ड उसको चेक कीजिएगा, और उसके बाद हार्ड डिस्क एसएसडी जो भी लगा हुआ है उसको चेक कीजिएगा। उसके बाद जाके आपको सीमोस बैटरी भी चेक करना है। तो ये वाला पार्ट चेक करने के बाद आपको अगर डिस्प्ले नहीं मिलता है, उसके बाद जाके आप मदरबोर्ड को हाथ लगाइएगा, उसके, उससे पहले नहीं। तो जैसे कि आप लोगों को दिखा है कि थोड़ा सा मतलब रिमूव करके यहाँ पे लगाने से ही यहाँ पे डिस्प्ले आ चुका है। तो ऐसे ही कीजिएगा दोस्तों, कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में डालिए क्या दिक्कत हो रहा है, मैं पूरी कोशिश करूँगा आप लोगों का हेल्प करने का, और हो सके तो उसके ऊपर एक वीडियो भी बना देंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो जोड़े एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।